Hey guys welcome to five minute stock analysis video जहां पर हम पाँच मिनट के अंदर किसी भी स्टॉक का एनालिसिस करते हैं एंड ये देखने की कोशिश करते हैं कि रिसेंट में हमको कहां ट्रेड मिल सकता है एंड उस ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ प्राइस एक्शन को यूज़ करके पूरा एनालिसिस करते हैं एंड उस ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं। सो अब यार बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो हम आज के पॉलीप्लेक्स कॉर्पोरेशन लिमिटेड के मंथली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर रिसेंटली हमको काफ़ी अच्छी तेज़ी इसमें होती हुई नजर आ रही है और 52 वीक पर हाई हाई पर भी ये स्टॉक चल रहा है। तो इसका एनालिसिस करके देखेंगे कि रिसेंट में हमको कहाँ पर इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं, क्या स्टॉप लॉस हो सकता है, क्या टारगेट हो सकता है, सब कुछ हम डिटेल में जानेंगे। देखो सबसे पहले मैं इसका बड़े टाइम फ्रेम की बात कर लेता हूँ। मंथली टाइम फ्रेम पर सिंपल अगर इसका प्राइस एक्शन देखोगे, लॉन्ग टर्म में अगर आप देखोगे स्टॉक तो कंटिन्यूसली बुलिश स्टॉक है, क्योंकि हमेशा ये ऊपर की तरफ ही मूव करता गया है। एंड 2020 के बाद देखोगे तो काफ़ी अच्छी तेज़ी यहाँ से हमको इसमें देखने को मिली, कंटिन्यूसली हर मंथ में इसको तेज़ी ही हमको इसमें देखने को मिली। अब हम चलते हैं इसके छोटे टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर, वीकली टाइम फ्रेम पर एक बार देख लेते हैं और फिर उसके बाद हम शॉर्ट टर्म में ट्रेड देखेंगे, राइट। सिंपली अगर वीकली टाइम फ्रेम पर देखोगे टॉप लेवल पर काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन हमको देखने को मिला है, यानी कि प्राइस में बीच में काफ़ी टाइम तक प्राइस ने यहाँ पर वेट किया था समवेयर अराउंड इस लेवल के आसपास, राइट। यानी कि बीच में काफ़ी अच्छा एक कंसोलिडेशन था। कंसोलिडेशन के बाद फाइनली जब अपसाइड ब्रेकआउट हुआ, ये पूरा कंसोलिडेशन था, उसके बाद समवेयर अराउंड इस कैंडल के अंदर हमको इस रेड, ये जो रेड कैंडल दिख रही है इसके अंदर ब्रेकआउट देखने को मिला था। एंड उसके बाद देखो कंटिन्यूसली पाँच से छः वीक से कंटिन्यूसली स्टॉक अपसाइड मोमेंटम करता जा रहा है। एक दो दो तीन दो तीन महीने से कंटिन्यूसली बुलिश मोमेंटम में ही चल रहा है। नीचे में वॉल्यूम देखोगे तो हैवी वॉल्यूम ट्रेड होता हुआ नजर आया, यानी कि बड़ी पार्टी यहाँ पर अपना पैसा लगा रही है, यानी कि रिटेलर्स यहाँ पर मतलब बड़ी पार्टी ने अपना पैसा लगाया तो डेफिनेटली स्टॉक को ऊपर लेके जा रहे हैं, राइट। एंड देख सकते हो काफ़ी अच्छी तेज़ी होती हुई नजर आई है। अब हम चलते हैं इसके छोटे टाइम फ्रेम पर, डेली टाइम फ्रेम पर, वहाँ पर हम एंट्री स्टॉप लॉस टारगेट हम देख सकते हैं। अब यहाँ पर अगर आप सिंपली देखोगे प्राइस एक्शन तो हमको एक बुलिश प्राइस एक्शन यहाँ पर बनता हुआ नजर आया है, क्योंकि सिंपल आप देखोगे अगर मैं ट्रेंड लाइन से अगर मैं आपको प्राइस एक्शन दिखाऊं तो यहाँ पर देख सकते हो कि कंटिन्यूसली एक हायर हाई प्राइस बनाती जा रही है और हमेशा एक बुलिश मोमेंटम देती जा रही है, राइट। एंड लास्ट अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको इसमें देखने को मिली, एक बिग ग्रीन कैंडल हमको यहाँ पर बनती हुई नज़र आई थी, राइट। उसी के बाद से कंटिन्यूसली आज हमको लास्ट टाइम काफ़ी अच्छी तेज़ी हुई। इसके अलावा मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो इसका लास्ट टाइम जो ब्रेकआउट लेवल था समवेयर अराउंड यहाँ पर था, जो कि मैंने वीकली टाइम फ्रेम पर दिखाया। तो ये जो ट्रेंड लाइन है काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि देखो पहले प्राइस ने दो बार यहाँ पर समवेयर अराउंड यहाँ पर हिट किया था एंड उस दोनों बाद हमको रिजेक्शन फेस करना पड़ा था और फाइनली प्राइस ने इस कैंडल के अंदर ब्रेक ब्रेकआउट लिया। ब्रेकआउट लेने के बाद यहाँ पर रीटेस्ट किया इसको, यहाँ पर देख सकते हो रीटेस्ट करने के बाद हमको हमको कंटिन्यूसली एक तेज़ी देखने को मिली। उसके बाद देख सकते हो प्राइस ने अगेन एक हाई लगाया, तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट लेवल ये है, तो इसको भी मैं मार्क कर देता हूँ। प्राइस वाइज बात करूँ तो छब्बीस सौ ओके, मैं मार्क मार्क कर देता हूँ तेईस सौ तेईस सौ सत्तर के आसपास, राइट। तेईस सौ पचास का राउंड लेवल नंबर मान सकते हो, तेईस सौ सत्तर या फिर पचास साठ, यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, राइट। एंड उसके बाद बात करूँ तो पिछले प्राइस में तीन चार दिनों से प्राइस ने यहाँ पर वेट किया था, मतलब चार दिनों से प्राइस एक लेवल के आसपास वेट कर रही थी और फाइनली हमको एक बिग तेज़ी हमको होती हुई नजर आई है। तो क्या इमीडिएटली हमको इसमें यहाँ पर टॉप लेवल पे फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए? देखो मेरे हिसाब से बिल्कुल भी आपको टॉप लेवल पे फ्रेश बाइंग नहीं करनी चाहिए, क्योंकि देख सकते हो कि प्राइस जब भी ऊपर जाती है फिर उसको नीचे आना ही पड़ता है। यहाँ पर देखो काफ़ी अच्छी तेज़ी हुई, फिर से थोड़ा रिट्रेसमेंट हुआ, फिर से तेज़ी हुई, फिर कुछ टाइम वेट किया, अब फिर से तेज़ी हुई है। तो इसका मतलब टॉप लेवल पे आपको बाय करने का कोई बेनिफिट नहीं है, आपको एक दो दिन वेट करना है। आपको देखना है कि यहाँ से अगर डायरेक्ट बुलिश मोमेंटम मिल रहा है तो भी आपको इग्नोर करना है, लेकिन अगर थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर हमको देखने को मिलता है और थोड़ा सा भी रिट्रेसमेंट अगर होता है तो उसके बाद हम इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं, फिर अगेन हमारा एक बुलिश मोमेंटम उसके बाद हमको देखने को मिलेगा। आप अगर टॉप लेवल पे बाय करते हो और वहाँ से अगर गिरावट होती है तो काफ़ी अच्छा नुकसान आपका हो सकता है। इससे अच्छा है कि आप समवेयर अराउंड प्राइस हो सकता है कि पच्चीस सौ अस्सी के आसपास आ सकती है या फिर पच्चीस सौ या फिर मान सकते हो छब्बीस सौ का एक राउंड लेवल नंबर है तो छब्बीस सौ का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, राइट। तो इस छब्बीस सौ का लेवल को प्राइस टेस्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक छोटे टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो कि आवरली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो सिंपली हमको एक स्विंग लो समवेयर अराउंड यहाँ पर देखने को मिल रहा है छब्बीस सौ के राउंड लेवल नंबर के आसपास। एग्जैक्टली जो मैंने बताया वहीं पर हमको एक स्विंग लो देखने को मिलता है। तो प्राइस छब्बीस सौ के आसपास आ सकती है और वहीं से हमको अगेन बुलिश मोमेंटम देख, देखने को मिल सकता है, राइट। तो आप अगर फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो एक दो हो सकता है एक, एक दिन या फिर थोड़ा सा हमको सेलिंग प्रेशर देखने को मिले एंड प्राइस छब्बीस सौ के आसपास या उससे पहले ही थोड़ा बुलिश मोमेंटम दे तो वहाँ पर हम फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। यहाँ पर टॉप लेवल पर आपको नहीं बन, नहीं बाय करना है, क्योंकि देख सकते हो इसमें काफ़ी अच्छा वॉल्यूम ट्रेड हुआ था, तो हो सकता है वॉल्यूम अब कंटिन्यू ना हो तो हमारे लिए टॉप लेवल पर बाय करने पर इमीडिएटली बाय करने में थोड़ा सा नुकसान हो सकता है। आपको वेट करना है, प्राइस अगर छब्बीस सौ का लेवल होल्ड कर जाती है, वहाँ पर एक दो दिन वेट कर जाती है और उसके बाद बुलिश मोमेंटम देती है, तब हम इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। एंड सिंपली आपका स्टॉप लॉस छब्बीस सौ के नीचे होना चाहिए, इससे ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस आपका नहीं होना चाहिए। I hope की पूरी चीज़ें क्लियर हो चुकी होगी, काफ़ी सिंपल तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की है एंड सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स मैंने यहाँ पर मार्क कर रखे हैं, तो सेम चीज़ अपने मोबाइल कंप्यूटर में कर सकते हो। एंड एक और जो swing low somewhere around important level है वो है यहाँ पर चौबीस सौ अस्सी का राउंड लेवल नंबर एक इंपॉर्टेंट लेवल है, राइट। वहीं से हमको तेजी होती हुई नजर आई थी। तो ये सारे लेवल्स में मार्क कर चुका हूँ और यहाँ पर अगर आप बाय करते हो तो आपका उसके बाद टारगेट होना चाहिए minimum one is to two, one is to three आपका टारगेट होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छा स्टॉक है, हमेशा ऊपर की तरफ बुलिश मोमेंटम करता हुआ हमको नजर आया, राइट। सो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे लेटेस्ट लॉजिकल trading वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें। एंड एक इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, आप लोगों के लिए मैंने स्पेशल टेलीग्राम चैनल बनाया है एंड प्रीमियम टेलीग्राम चैनल है, लेकिन अभी आपको फ्री में मिल रहा है, आप फ्री में उसको ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, इस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपको होम स्क्रीन पर यहाँ पर ये वीडियो दिख रहा है, सिंपली आप इस पे इस वीडियो पे क्लिक करके इस वीडियो पूरी जानकारी ले सकते हो कि किस तरीके से आपको हमारे टेलीग्राम से जुड़ना है। एंड अभी आपके लिए ऑफर है, तो एक बार वीडियो देखोगे तो ऑफर भी आपको उसमें पता चल जाएगा। सो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे लेटेस्ट लॉजिकल trading वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें।